मैचिंग, पर्फेक्ट मैचिंग, पर्फेक्ट मैचिंग इस देट मैचिंग और ग्राफ अल वर्टेक्स प्रेजेंट इन दी मैचिंग, ठीक है, मतलब कहा है, मतलब एक ग्राफ है, अगर इसका कोई मैचिंग हुआ, तो उस मैचिंग में सब वर्टेक्स प्रेजेंट होना चाहिए ठीक है मतलब साब वर्टेक्स होना चाहिए तो एक एक फोर वर्टेक्स ग्राफ है A B C D तो इसका perfect vertex इसका perfect matching होगा जब किसी matching में फूर वर्टेक्स प्रेजेंट होगा, तो देखते, जैसे कि एक मैचिंग, अनली A, B, तो अनादर मैचिंग, अनली C, D, अनादर मैचिंग, अनली B, C, तो देखते कि पहले A, B, एक मैचिंग है, ठीक है, इसमें से दो वर्टेक्स यूज हुआ, A and B, तो इक पर्फेक्ट मैचिंग, C, D अभी भी बागी है, ठीक है, तो अनली C, D, C, D, A पर भी C and D यूज है, यूज है, यूज है, A and B नहीं, ठीक है, तो A भी नहीं, A, B and C, यह पर चार वर्टेक्स है, चार वर्टेक्स ही यूज हो, तो एक पर्फेक्ट मैचिंग ही, ठीक है, ठीक है, पर्फेक्ट मैचिंग मतलब एक ग्राफ का, एक मैचिंग होगा, जिसमें, तो एक एक मैचिंग ने, सब्सक्राइब एक गवर्टेक्स पर्फेक्ट मैचिंग नहीं, पर यूज है परवर्टेक्स ही यूज हो, नौट ए नौट दी ठीक है तो एह पर्फेक्ट मैंचिंग जैसे की और एक्जम्पल ओके ए पी सी डी अगर इसका पर्फेक्ट मैंचिंग देखना होगा तो एक दोनों होगा ठीक है एक चारों वर्टिक्स हो प्रजेंट होना चाहिए तरह भी हम बोल सकते की एक मैचिंग एक पर्फेक्ट मैचिंग होगा अब मैचिंग नामबर ठीक है मैचिंग नामबर एक ग्राफ है इस ग्राफ का जो मैक्सीमम मैचिंग है उस मैक्सीमम मैचिंग का नमबर कह है तो इसका मैक्सीमम मैचिंग कह होगा A, B, and C, D, A, B, C, D, इसका मतलब इसका मैक्सिमाम मैचिंग होगा, एक, दो, ठीक है, तो इसका मैचिंग नमबर, is 2, प्रत्तू, मैचिंग नमजकिंग, एक, सईखteenth किम नमजकिंग होगा, तक रिके, सम GO मैंचिंग और तल केंगic, झाल झाल